नमस्कार, आप देख रहे हैं silk tv और मैं हूं सैयद इनामुद्दीन। आज हम बात करेंगे लोकसभा चुनाव की। लोकसभा चुनाव की बात करें तो भागलपुर में एनडीए के टिकट पर बल्लेबाजी करने उतरे अजय मंडल ने राजद के प्रत्याशी बुलो मंडल को दो लाख से ज़्यादा वोटों से पराजित किया था। लेकिन इस पराजित की बुलो मंडल की हारने की वजह क्या रही और अजय मंडल के जीतने का कारण क्या रहा, यह सब हम जानेंगे आज। और आज हमारे साथ चर्चा में मौजूद हैं हमारे मेहमान प्रोफेसर देव ज्योति मुखर्जी। हम देव ज्योति मुखर्जी का आपको परिचित करवा देते हैं कि यह एक बहुत बड़े मोटिवेटर हैं और सामाजिक कार्यकर्ता हैं, शिक्षाविद है। तो सर से आज हम जानेंगे कि सर आप सब सबसे पहले silk tv के दर्शकों को आप क्या कहेंगे?
प्रणाम, सभी silk tv के दर्शक का स्वागत है आज के परिचर्चा में, और ख़ास करके आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने मुझको उस लायक समझा कि भाई इस चर्चा में आपने मेरे साथ बात करने के लिए।
आज हम आपसे सर सीधा सवाल करेंगे और यह जानेंगे कि जो यहाँ पर जो चुनाव हुआ था 2019 में, उसमें एनडीए के अजय मंडल ने जीत हासिल की और जो राजद के जो प्रत्याशी थे बुलो मंडल वह पराजित हो गए। इसके पहले भी अगर बात करें 2009 की तो भाजपा के सैयद शहनवाज हुसैन यहाँ पर से थे, लेकिन 2019 में जो परिवर्तन हुआ वह किसी को ये, ये यकीन नहीं था कि इस तरह का परिवर्तन होगा। तो आपका आपके बारे में कहा जाता है कि आपने अजय मंडल को जिताने में अपनी पूरी टीम के साथ मेहनत की और ये आप आखिर उनके पीछे ही क्यों मेहनत किए?
देखिए, हमने अजय मंडल के पीछे मेहनत की, इसमें कोई दोहराई नहीं है। और जहाँ तक जीत की बात है तो पिछला चुनाव मोदी लहर की जीत हुई थी, आप लोग भी देखेंगे, लेकिन वो तो बाद में पता चला। हम लोग का इलेक्शन में मेन बात क्या था कि अजय मंडल जी एक युवा के रूप में, तरुण तुर्की के रूप में, उसको रॉबिन हुड भी हमने आख्या दिया था, उसके रूप में वो सामने आए थे। और कोशिश यही हुआ था कि ज़्यादा से ज़्यादा न्यू वोटर को मोबिलाइज किया जाए। और हमने किसी पार्टी को मदद नहीं किया था, हमने ना एनडीए को मदद किया था ना जदयू को ही नहीं। हमने चूंकि अजय मंडल जी हमारे चौंतीस साल के पुराने जानकार में थे, जानकारी में थे, दोस्त थे, और उनका कुछ चीज़ हम लोग को बहुत अच्छा लगता था, स्ट्रेट फॉरवर्ड बोलते हैं। एक बार हम लोग का एक दिक्कत भी हुआ था बंगालीज फैमिली में, उनको भी बहुत सुंदर रूप से उन्होंने हेल्प किया था, जिसके बारे में हमने जिक्र भी पहले किया था। तो ये कहिए कि हम लोग उनको देखे थे उस हिसाब में, और यूथ के रूप में उनको हम लोगों ने सामने लाया था। और अजय मंडल युवा मंडली के नाम से यूथ लोगों ने अढ़ाई सौ तीन सौ यूथ ने, जिसमें एक सौ से ज़्यादा लड़की, उन लोग को लगा कि भाई यूथ के रूप में हम लोग अगर इनको जिताते हैं तो ये बहुत बड़ी बात होगी। लेकिन जीत वो मोदी लहर की जीत थी, क्योंकि ये हम लोग कभी कल्पना भी नहीं किए थे कि पौने तीन लाख वोट से अजय मंडल जीते। लेकिन हम लोगों ने बहुत मेहनत किया था और एक यूथ को सामने लाके
मो, मो, मोदी लहर की जीत थी, यह बात सही है, लेकिन जो उन्होंने चुनाव के समय में जो वादे किए थे, युवाओं से जो वादे किए थे, आप युवा की बात कर रहे थे, तो युवाओं से जो उन्होंने जो वादे किए थे तो वह वादा कितना पूरा हुआ, आपको क्या, क्या लगता है?
अभी एक साल पूरे हैं और उस वादा का जहाँ तक आप बात बोलेंगे तो ये सही बात है कि बहुत कुछ उसमें वादे में दिख नहीं रहे हैं सत्यता। खिलाफी तो हम अभी नहीं कहेंगे क्योंकि अभी तो अब तो कोरोना में ही पाँच महीना चला गया, मोटा मोटी मानिए आठ नौ महीना में वो दिखा नहीं अभी तक। और उम्मीद करते हैं कि अभी चार साल में बहुत कुछ दिखना चाहिए।
आप एक शिक्षाविद है, मोटिवेट करते हैं लोगों को, जागरूक करते हैं, सामाजिक काम करते हैं, लेकिन आपको आपने एनडीए का ही समर्थन, उस चेहरे को का ही क्यों समर्थन किया? क्या कोई और चेहरा आपकी नज़र में उस वक्त जो चुनाव हो रहा था उसमें नहीं था?
देखिए, मूल जो जो बैटल था वो अजय मंडल जी और बुलो मंडल के जी में। तो बुलो मंडल जी का हम लोगों ने जो देखा लास्ट पाँच साल का कार्यक्रम, तो वो क्षेत्र में ही नदारद थे और उन्होंने उस तरह का कुछ काम हम लोग को दिखा नहीं। प्लस कुछ आदमी अप्रोच भी अगर करने का सामाजिक काम लेके, तो उनका जो उनके प्रति रवैया था वो बहुत सकारात्मक हम लोग को नहीं लगा। और अजय मंडल पर हम लोग को लगा कि ये अगर जीतते हैं सत्तारूढ़ पार्टी से भी होंगे, हम लोग उम्मीद लगा ही रहे थे कि ये एनडीए का ही फिर से सरकार होगा, लेकिन हमने एनडीए को हेल्प नहीं किया था। हम बार बार बोलेंगे, अगर मेरा बात आप करें, हमने अजय मंडल को हेल्प किया था। अजय मंडल युवा
सरकार उनकी है, अजय मंडल की सरकार है, लेकिन अजय मंडल ने चुनाव जीतने से पहले वादे किए थे कि तीन माह में हम एनएच का काम दुरुस्त करा देंगे, एनएच को दुरुस्त करा देंगे, भोलानाथ की समस्या जो है जल जमाव होता है शहर में उसे दूर करा देंगे। तो आपको क्या लगता है धरातल पे उन्होंने क्या काम किया?
अभी नौ महीना या आठ महीना का जो भी कार्यकाल रहा कोरोना के पहले तक का, उसमें तो नहीं दिखा उस तरह का जो हम लोग भी एक्सपेक्ट कर रहे थे। वेरी स्पीकिंग कि हम कोई आपसे बनावनी बनावटी बात नहीं करेंगे, वो तो नहीं दिखी अभी तक। लेकिन हम आशा नहीं छोड़े हैं, काहे कि युवा उनके ऊपर बहुत आशा करके उनको वोट दिए हैं, तो हम लोग कोशिश करेंगे कि पब्लिक का जो काम है वो वो करे।
जिस तरह से आपकी टीम ने उनके पीछे वर्क किया, टीम वर्क हुआ, वह विजय बने, लेकिन आज जो है तो पूरा शहर, पूरा जिला कहीं ना कहीं अजय मंडल के साथ आपको भी कोसता है, क्या कहेंगे?
क्यों नहीं कोसेगा, क्यों नहीं कोसेगा? कोसना ही स्वाभाविक है। और हम पब्लिक के बीच में हैं, पब्लिक के साथ हैं और हम आदमी के साथ ही रहना पसंद करेंगे। अगर वो कोई आशा लगाए हैं हमारे बात पे, अगर वो वोट दिए हैं और उनको सकारात्मक काम नहीं दिख रहे हैं, एटलीस्ट अप्रोच नहीं दिख रहे हैं कि होना चाहिए, होना नहीं होना दूसरी बात है, आपने कितना प्रयास किया ये दिखनी चाहिए। अगर वो प्रयास नहीं दिख रहे तो क्या गलत कर रहे हैं, वो सही कर रहे हैं, वो हम हाथ जोड़ करके उनसे बोल रहे हैं कि हम पूर्ण प्रयास कर रहे हैं, आगे भी प्रयास करते रहेंगे और जो वादा हमने किया था आपके बीच में वो मेरे तरफ से कोशिश में कहीं कमी नहीं रहेगी, वो आपको दिख भी रहा है। मेरी कोशिश।
कोरोना का काल चल रहा है और ऐसे में सारे जनप्रतिनिधि कहीं ना कहीं सामने आ रहे हैं, लेकिन अपने जो विधान लोकसभा क्षेत्र के जो सांसद है, भागलपुर के जो सांसद है, वो कहीं भी नज़र नहीं आए हैं सार्वजनिक रूप से।
कोरोना ही नहीं, पिछले बार बाढ़ में भी हम लोगों ने यहाँ से त्राहिमाम संदेश भेजा था, उस समय भी वो नहीं आ पाए थे और अभी कोरोना में भी वो नहीं आ पा रहे हैं। तो ये तो देखना पड़ेगा आगे, अगर बार बार ये सिलसिला जारी रहा तो हो सकता है कि हम लोग कोई दूसरा भी स्टैंड अपना ले। ये कोई बहुत बड़ी, क्योंकि हम समाज के लिए हैं, हम पब्लिक के लिए, भागलपुर मेरे जिन में है, हम भागलपुर के विकास के लिए सदैव प्रयासरत हैं। अगर ये आगे भी दिखे तो कोई मुश्किल नहीं होगी, आपको आश्चर्य नहीं होगा कि हम लोग कुछ दूसरा रूप में भी सामने आए।
कोई एक दो उपलब्धि सर बता दीजिए अजय मंडल जी की।
एक दो उपलब्धि तो हम बता सकते हैं कि जैसे उन्होंने एक अप्रोच लिया कि यहाँ जो भागलपुर मंडल कार्यालय के द्वारा यहाँ आपका भागलपुर स्टेशन में मधुबनी आर्ट लगाए जा रहे थे, तो उसमें इन्होंने लग के उसको मंजूषा आर्ट में कन्वर्ट किया। एक दो उस समय लग रहा था कि कुछ प्रयास हो रहे हैं। दूसरा प्रयास क्या है कि एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के लिए भी उन्होंने लेटर लिखा कि इनका स्वायत्तता मिलनी चाहिए, इनको अलग से जो है वित्तीय अधिकार मिलनी चाहिए, ये भी लेटर उनकी तरफ से गया। तो ये एक दो उपलब्धि बहुत ज़्यादा तो नहीं है, हम भी बहुत खुश नहीं है, हम तो सब
लेकिन आप एग्रीकल्चर की बात कर रहे हैं, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की बात कर रहे हैं, जब दीक्षांत समारोह हो रहा था तो वह मंच पे से मंच पे उनको जगह ही नहीं दिया गया था।
आ, नहीं, जगह नहीं दिया गया था ये बोलना नहीं, थोड़ा हुआ मिसमैनेजमेंट, जब बड़ा प्रोग्राम होता है तो मिसमैनेजमेंट होते हैं और फिर उसको ठीक कर लिया गया। मिसमैनेजमेंट हुआ था, होते हैं, जब बड़ा प्रोग्राम आप करते हैं तो थोड़ा सा मिसमैनेजमेंट होते हैं। जगह नहीं दिया गया था ये बोलना उचित नहीं होगा, वो थोड़ा मिसमैनेजमेंट हुआ था उसमें, नो डाउट।
तो आपको आपको क्या लगता है सर कि आप जो है तो इस तरह से पॉलिटिशियन का जो यहाँ के जो राजनीतिक दल के जो लोग हैं उस ओर आप जा रहे हैं, अपने आप, आपका जो मूल काम है सर शिक्षा का, उससे आप हट करके क्या आप आने वाले समय में कुछ ऐसा नज़र नज़र में देखते हैं या राजनीति में जाने का कुछ प्लान है आपका?
देखिए, शिक्षा और राजनीति दोनों अलग है, ऐसी बात नहीं है। आप अगर अच्छा शिक्षा पाते हैं तो अच्छा गवर्नेंस भी आप खोजते हैं, अच्छा गवर्नमेंट को भी आप चुनते हैं, तो ये दोनों अंगांगी रूप से जुड़ा हुआ है। और जो भी आदमी थोड़ा सा अपना बौद्धिक क्षमता रखते हैं वो चाहेंगे कि कैसे देश का विकास हो, कैसे वो सामाजिक के साथ साथ राजनीतिक विकास हो, क्योंकि राजनीति छोड़ के कोई देश का कायापलट हो नहीं सकता है, तो इसलिए वो दोनों लेके चलना पड़ता है।
आपको सौ अंक अगर आपके पास है, बुलो मंडल को सौ अंक में आप कितना अंक देंगे?
बुलो मंडल जी को या अजय मंडल जी को, किनके बारे में?
हाँ, बुलो मंडल जी को पहले बताइए सर।
अच्छा, पांच साल का कार्यक्रम में बुलो मंडल जी पास किए थे, हम ये बोलेंगे पास मार्क उनको देंगे,
इस एक साल के कार्यकाल में अभी जो अजय मंडल जी का है उसमें आप उनको सौ में कितना मार्क्स देंगे?
पास भी नहीं कर पाए ये।
ये पास भी नहीं कर पाए अभी तक, लेकिन अभी अभी फ़र्स्ट टर्मिनल है।
लेकिन आपने तो प, प, पास नहीं किए, लेकिन आपने तो उनको पास कराया।
हाँ, फर्स्ट टर्मिनल एग्जाम है, अभी हाफ ईयरली बाकी है, सेकंड टर्मिनल बाकी है, फाइनल बाकी है। अगर फाइनली वो फेल कर जाएंगे तो, तो हम बोल रहे हैं कि दूसरा स्वरूप हो सकता है इसका।
तो फाइनली क्या विचार है लाने का उनको?
विचार है बोल के हम तो प्रयास करते रहेंगे कि चार साल और बचा हुआ है, आप ज़्यादा से ज़्यादा काम करें, हमारे तरफ से जो भी प्रयास है हम करते रहेंगे।
क्या लगता है शहर की जनता दोबारा ऐसे चेहरे को लाएगी?
दोबारा लाने की बात नहीं करें, अभी तो चार साल जो बचा, हम तो ये नहीं मान रहे कि फेल हो गए हैं हम। अभी चार साल बचा, बहुत कुछ कर सकते हैं आप। आप दो साल तीन साल में आप क्या पलट कर सकते हैं। आप उस इच्छा शक्ति को जगाइए, हम सब आपके साथ हैं अजय मंडल जी, आप उस इच्छा शक्ति को जगाइए, आप बहुत कुछ कर सकते हैं। कम से कम आपको जिताने से भागलपुर जनता को सत्तारूढ़ के साथ है, इतना बात तो हुआ कि आप सत्ता पक्ष में हैं।
आप कभी बोलते हैं कि हम लोग आपके साथ हैं, कभी बोलते हैं कि हम सहयोग नहीं किएंगे, दो तरह की बातें क्यों कर रहे हैं आप?
सहयोग नहीं, अगर फेल करेंगे, अभी हमने क्या कहा कि अभी आठ महीना हुआ है, हम बार बार प्रयास करेंगे, बार बार प्रयास करने के बाद भी अगर फेल होते हैं, अभी उनको मौका दिया जाएगा, क्योंकि अभी तो मात्र आठ महीना नौ महीना वो काम किए हैं या नहीं किए हैं, लेकिन अभी उनको मौका मिलेगा। अल्टीमेटली अगर वो फेल करेंगे, नहीं चल पाएंगे, तब हम बोल रहे हैं कि स्टैंड लेने की बात करें। अभी तो साथ देना ही देना है उनको, क्योंकि हमको उन्हीं से काम कराना, आप हम चाह के भी नहीं कर सकते।
देखिए, बाढ़ की ही बात कर लें तो बाढ़ का अभी बाढ़ है, चारों तरफ भागलपुर जिला में बाढ़ है, लेकिन सांसद महोदय कहीं पर भी जो राहत जो काम होता है या जो लोगों की उम्मीदें होती हैं अपने जनप्रतिनिधि से, वह कहीं पर भी नहीं धरातल पर दिख रहा है उनका काम। ऐसे में जो लोगों का भरोसा है वह टूट रहा है, इस पर आपकी क्या राय होगी?
एकदम सही बात है, अभी तक वो फेल किए हैं और इनको बहुत बड़ा मात्रा में बड़ा मार्क्स लेके आगे का परीक्षा पास करना है, तब ये फेल ढकेगा। अभी तक जो फेलियर है वो फेलियर तभी ढकेगा जब आगे का एग्जाम में आप बहुत बड़ा नंबर लेके पास करेंगे। तो इसलिए उनको करना पड़ेगा काम, नहीं करने से तो फिर मुश्किल है, करना पड़ेगा। आप ये नहीं कह सकते कि हम नहीं कर सकते हैं या नहीं करेंगे।
आप जितनी भी तारीफ़ कर लें अजय मंडल की, लेकिन जो हम मुझे जो लगता है, जो यहाँ की शहरवासियों का जो शहरवासियों का जो कहना है कि उनका वह विश्वास नहीं जीत पा रहे हैं।
हाँ, सात आठ महीना में एकदम आप कोई गलत बात नहीं कर रहे हैं, वो विश्वास वो नहीं जीत पाए तो वो विश्वास उनको जीतना होगा, वो विश्वास उनको जीतना होगा। आगे तो हम बोल रहे हैं कि बड़ा नंबर लेके पास करना पड़ेगा।
अजय मंडल जी का जो एक साल का कार्यकाल रहा सर, एक पिछले एक साल के कार्यकाल में अगर आप देखें उठा करके तो ना ही वो कहीं कहीं जो विशेष रूप से होता है मंच पर नज़र आए और ना ही जनता के बीच में नज़र आए, बस कहीं वो कहीं नज़र ही नहीं आते हैं। तो ऐसे में जो आपकी टीम है तो आगे की रणनीति उनके लिए क्या बना रही है?
हाँ, हम लोगों ने ये बात ही कहा था कि सब आदमी का प्रेजेंस हर जगह नहीं हो पाता है। आप उसके लिए सोचिए कि किस आदमी को किस काम को थोपिएगा। आप हमको आगे नहीं ले, हमारे पास उतना टाइम भी नहीं है कि आपका प्रतिनिधि रूप में हम काम करें, ये संभव नहीं है। लेकिन आपको उसमें से आदमी चुनना पड़ेगा कि जो इस लेवल में काम कर सके। डिफरेंट जगह में आप प्रेजेंट नहीं हो सकते, तो आप उस आदमी तैयार कीजिए, आप उस आदमी को सुपुर्द कीजिए और उनसे आप काम करवाइए, आपका प्रतिनिधि के रूप में वो आगे जाए।
आगामी चुनाव में किस चेहरा को देखते हैं भागलपुर से आप?
अभी तो वो सोच ही नहीं रहे हैं। अभी जो हमने किया है, जो हमारे ऊपर आदमी ने भरोसा दिया है, उस पर हम क्या
सर पानी फिर पानी फिर गया, सारे करे पर आपके पानी फिर गया आपकी ही बातों से।
नहीं, सात आठ महीना में आप जजमेंट नहीं दे सकते हैं। सात आठ महीना में आप जजमेंट नहीं दे
सर आप ही कह रहे हैं कि उन्होंने कोई काम नहीं किया, तो
सात आठ महीना का, ये सात आठ महीना का, अभी चार साल आपका बाकी है, बहुत बड़ा ट्वेंटी परसेंट आपका टाइम निकला, एट्टी परसेंट टाइम बाकी है, बहुत कुछ
लेकिन ट्वेंटी परसेंट में सर एटीन परसेंट जो है तो वो बता रहे हैं कि फेल्योर है।
अभी तक तो नहीं दिख रहा है, सही बात है, लेकिन हम लोग आगे दिखेगा नहीं, ये नहीं है, आशावादी बनिए आप, क्योंकि आप अगर नेगेटिव ही मान लीजिएगा तब तो सारा चीज यही खत्म हो गई। अभी चार साल बाकी है, आशा करें कि अच्छा हो, नहीं है कुछ करेंगे तो हम लोग स्टैंड लेंगे, हम तो बोले ही।
नहीं है कुछ करेंगे तो वोट देवे करेंगे।
ये तो हमने नहीं कहा आपको, स्टैंड उसमें दिखेगा, हमने आपको शुरू में कहा, हमने आपको शुरू में कहा कि अगर फेल करेंगे तो स्टैंड दिखेगा, हमने आपको शुरू में कहा, क्योंकि देखिए हमको पब्लिक के साथ ही रहना है, पब्लिक के लिए ही हम जीते हैं। हमारे जितने भी काम है, दो लाख से ज़्यादा हमारा स्टूडेंट है, आपको पता है, तो वो सारे हमारे ऊपर आशा कर रहे हैं और हम लोग कोशिश करें, हम मरते दम तक कोशिश करेंगे।
सर आपके दो लाख बता रहे हैं कि स्टूडेंट्स हैं हमारे, दो लाख स्टूडेंट्स का आप वोट उन्हें दिलवा देते हैं, लेकिन उस दो लाख स्टूडेंट्स के बारे में आपके जनप्रतिनिधि ने क्या किया अब तक?
एक ही बात को घूम फिर के अगर सेम बात करेंगे तो हमने कहा रहा है कि, कि भाई संतोषजनक कोई काम अभी तक नहीं दिखा, एकदम साफ बात है। एक ही चीज को दस बार भी पूछेंगे तो दस बार वही जवाब होगा, लेकिन आप आशावादी बनिएगा तभी आगे कुछ काम कर सकते हैं। क्या करें हम लोग, चार साल छोड़ दें, उनके पीछे खाली गालियां हम देते रहें, काम तो उन्हीं को करना है ना, आखिर हम ही लोगों ने चुना है उनको और कर सकते हैं वो। अभी भी वो अगर चाहें तो बहुत बड़ा बड़ा काम चार साल में कर सकते हैं, उस इच्छा शक्ति को लाने की जरूरत है।
चलिए देवज्योति मुखर्जी से अंतिम संदेश उनका ले लेते हैं कि आप क्या सिल्क टीवी के माध्यम से क्या संदेश आप देंगे लोगों को?
लोगों को हम यही संदेश देंगे कि बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने अगर मेरे ऊपर जो विश्वास जताया, जो आप भी कह रहे हैं, और इतना विश्वास रखिए कि हम प्रयास कर रहे हैं और उस प्रयास में हम उम्मीद यही रखते हैं कि आगे जो अभी तक फेल नज़र आ रहे हैं हमारे सांसद महोदय, वो हो सकता है आपको बहुत बड़ा रूप में पास करके दिखे, और अगर नहीं दिखते हैं तो फिर उसमें भी हम लोग आपका स्टैंड समय पर बताएंगे कि क्या हम लोग स्टैंड ले रहे हैं।
तो ये थे शिक्षाविद प्रोफेसर देवज्योति मुखर्जी, जिन्होंने कहा कि जो यहाँ के सांसद है अजय मंडल जी ने, उन्होंने अब तक जो उनका काम था, उन्होंने वह काम अपना जो जनता का विश्वास जीतना था, उन्होंने जनता का विश्वास नहीं जीत सके हैं। वह अजय मंडल जी जनता का विश्वास नहीं जीत सके हैं। लेकिन साथ ही साथ उन्होंने एक बात और कही कि हम लोग आशावादी बने, आशा पर चले हो सकता है, लेकिन भागलपुर की जो जनता है वो कितना आस, आस रखती है अपने जनप्रतिनिधि से, तो यह तो आने वाला समय ही बताएगा। अपने सहयोगी कैमरा पर्सन सुमित के साथ सैयद इनामुद्दीन, सिल्क टीवी, भागलपुर।